हेलो दोस्तों, welcome to our channel learn for job. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे त्रिपुरा के मुख्यमंत्रियों के बारे में कि इस राज्य में सबसे ज़्यादा कौन सी पार्टी सत्ता में रही है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि मेरी वीडियो से जुड़ी अपडेट्स के लिए आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं। So let's start the video. तो फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि 26 जनवरी 1950 को त्रिपुरा को सी कैटेगरी राज्य का दर्जा दिया गया और 1 नवंबर 1956 को इसे केंद्र शासित प्रदेश के रूप में मान्यता दी गई। इसके बाद फिर 1 जुलाई 1963 को केंद्र शासित प्रदेश त्रिपुरा की टेरिटोरियल काउंसिल को भंग कर दिया गया था और केंद्र शासित प्रदेश त्रिपुरा की पहली विधानसभा का गठन किया गया और इसी डिसॉल्व प्रादेशिक परिषद के सदस्य पहली विधानसभा के मेंबर भी बने। तो इसलिए इस वीडियो में हम 1963 से अब तक के मुख्यमंत्रियों के बारे में जानेंगे, यानी कि जब से यहाँ विधानसभा का फॉर्मेशन हुआ। इसके बाद दोस्तों, त्रिपुरा के लोगों के निरंतर प्रयासों और संघर्ष के साथ त्रिपुरा को 21 जनवरी 1972 को नॉर्थ ईस्ट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 1971 के अनुसार पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ। तो आइए यहाँ देखते हैं कि कितने मुख्यमंत्री बने। तो त्रिपुरा राज्य के पहले मुख्यमंत्री सचिंद्र लाल सिंह का जन्म 7 अगस्त 1907 को अगरतला में हुआ और इनका कार्यकाल 1 जुलाई 1963 से 1 नवंबर 1971 यानी टोटल टर्म इनका 8 इयर्स 123 डेज का रहा और ये इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी से थे। इनके लगभग 8 साल के कार्यकाल के बाद त्रिपुरा में पहली बार 1 नवंबर 1971 से 20 मार्च 1972 तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा। राष्ट्रपति शासन समाप्त होने के बाद दूसरे मुख्यमंत्री सुखमय सेन गुप्ता थे। इनका कार्यकाल 20 मार्च 1972 से 31 मार्च 1977 तक रहा और ये भी इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी से थे। त्रिपुरा के तीसरे मुख्यमंत्री दोस्तों प्रफुल्ल कुमार दास थे और इन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी 1 अप्रैल 1977 में और लगभग 140 दिनों के बाद ही यानी 25 जुलाई 1977 को इन्हें अपना पद छोड़ना पड़ा और इनकी पार्टी कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी थी। आपको बता दें कि सीएफडी यानी कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी जगजीवन राम द्वारा 1977 में स्थापित एक पॉलिटिकल पार्टी थी जो जगजीवन राम, हेमवती नंदन बहुगुणा और नंदिनी सतपथी के इंदिरा गांधी की आईएनसी पार्टी को छोड़ने और इमरजेंसी के दौरान उनके शासन की निंदा करने के बाद इस पार्टी का गठन किया गया था। त्रिपुरा राज्य के चौथे मुख्यमंत्री राधिका रंजन गुप्ता थे, जो कि 26 जुलाई 1977 से 4 नवंबर 1977 तक मुख्यमंत्री पद पर रहे और ये जनता पार्टी से थे। इनके 101 दिन के कार्यकाल के बाद ही दूसरी बार त्रिपुरा में 5 नवंबर 1977 से 5 जनवरी 1978 तक प्रेसिडेंट रूल लागू रहा। राष्ट्रपति शासन हटने के बाद त्रिपुरा के पांचवें मुख्यमंत्री नृपेंद्र चक्रवर्ती थे इनका जन्म 4 अप्रैल 1905 को ढाका डिस्ट्रिक्ट के विक्रमपुर, जो अब बांग्लादेश में है, वहां पे हुआ और इनका कार्यकाल 5 जनवरी 1978 से 5 फरवरी 1988 तक रहा। और आपको बता दूं कि ये लगभग छह दशकों तक भारत के कम्युनिस्ट आंदोलन में शामिल रहे हैं। Six chief minister Sudhir Ranjan Majumdar का जन्म 18 मई उन्नीस सौ उनतालीस को बंगाल प्रेसिडेंसी के गांगरा में हुआ, जो कि अभी बांग्लादेश में है। इनका कार्यकाल 5 फरवरी 1988 से 19 फरवरी उन्नीस सौ बानवे तक रहा और इनकी पार्टी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी। सेवन चीफ मिनिस्टर दोस्तों समीर रंजन बर्मन का जन्म 28 अप्रैल 1940 को बंगाल प्रेसिडेंसी के किशोरगंज, जो कि अब बांग्लादेश में है, वहां पे हुआ और इनका कार्यकाल 19 फरवरी उन्नीस सौ बानवे से 10 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे तक रहा और ये भी इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी से थे। त्रिपुरा राज्य में थर्ड टाइम प्रेसिडेंट रूल लागू रहा 11 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे से 10 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे तक। त्रिपुरा राज्य के अगले मुख्यमंत्री दशरथ देव वर्मा थे। इनका जन्म 2 फरवरी 1916 को त्रिपुरा के बोलतली कामी में हुआ और इनका कार्यकाल 10 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से 11 मार्च तक रहा और इनकी party communist party of India मार्क्सवादी थी। नौवें मुख्यमंत्री दोस्तों मानिक सरकार थे। इनका जन्म 22 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को त्रिपुरा स्टेट के उदयपुर में हुआ और ये 2013 में आयोजित विधानसभा चुनाव में लगातार जीतने वाले चौथे बार मुख्यमंत्री बने थे। आपको बता दें कि इनका मुख्यमंत्री के रूप में कार्यकाल 11 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे से 8 मार्च 2018 तक, यानी लगभग 20 वर्ष तक रहा। और ये भारत के उन गिने चुने मुख्यमंत्रियों में एक हैं जो इतने लंबे समय तक इस पद पर रह चुके हैं। 2018 में दोस्तों इनकी सीपीआईएम पार्टी ने चुनावों में बहुमत खो दिया और परिणाम स्वरूप इन्हें पद छोड़ना पड़ा। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि त्रिपुरा में सबसे ज्यादा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी सत्ता में रही थी। नेक्स्ट दोस्तों त्रिपुरा के दसवें मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव का जन्म 25 नवंबर 1971 को त्रिपुरा के गोमती जिला के राजधर नगर विलेज में हुआ था। इन्होंने दोस्तों 2018 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को जीत दिलाई, जिससे सीपीआईएम के नेतृत्व वाली वाम मोर्चा सरकार के 25 इयर्स के शासनकाल समाप्त हुए हैं। आपको बता दें कि 9 मार्च 2018 को ये त्रिपुरा के दसवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए और चुनाव से लगभग एक साल पहले यानी 14 मई 2022 को पद से इस्तीफा दे दिए। इनके इस्तीफे के बाद मानिक शाह 15 मई 2022 को त्रिपुरा के ग्यारहवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। इनका जन्म 8 जनवरी उन्नीस सौ तिरपन को अगरतला में हुआ और इनकी पार्टी भारतीय जनता पार्टी है। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा त्रिपुरा में 16 फरवरी को इलेक्शन होंगे और वोट्स की काउंटिंग सेकेंड मार्च को होगी। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि त्रिपुरा विधानसभा में कितनी सीटों पर चुनाव होने वाले हैं। आपको मैं पहले के भी वीडियो में बता चुकी हूँ। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में हमने त्रिपुरा के मुख्यमंत्रियों के बारे में जाना। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। आपसे जो मैं क्वेश्चन पूछी हूँ उसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना नहीं भूलिएगा।
अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस channel learnforjob को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thanks for watching this video.